कि मुश्कार दोस्तों स्प्रिंगोड अक्राइड में को उसके अंदर आपके पर फिर्स वागत हैं और आज जिस मुद्धेपरपन चर्चा करेंगे वो है कि इस साल वहाँ पर जो प्रेजिडेंट के चुनाव है वो होने वाले तो इसलिए यह पूरे विश्व के लिए एक इक इपॉर्टन सब्जेक्ट बन जाता है कि तो यह समझें कि इसलिए का प्रेजिडेंशल लेक्शन होता कैसे है उसके इंदर कौन हमेदवार है उनकी क्या विनिंग प्रसिबिलिटीज है और इंडिया पर उनका जो हो क्या इंपक्ट रहे इन सब चीजों को हमें जो हो जानना जरूरी है और इसलिए आज हम देखेंगे कि यह प्रेजिडेंशल एलेक्शन जो हो किस प्रकार से होता है इसको आग देखने से पहले हम थोड़ा USA के जो पॉलिटीकल सिस्टम है वहां का जो गवेंश का सिस्टम है उसको हम थुड़ा समझे लेकं यूजभा भी genau ज्यूब market राजवरस्ता है जिसको पन कहते है executive branch होती है गवर्मेंट की executive branch होती है एक आपका legislature होता है विधाई का होती है और एक जो है वो आपका न्यायपालिका होती है या judiciary होती है तो USA के अंदर भी इसी प्रकार से executive branch भी है वहाँ पर legislature branch भी है और वहाँ पर judiciary भी है कारेपालिका जो होता है उसका प्रमुक होता है president राष्टपती जो है वहाँ की कारेपालिका का प्रमुक है और ये कारेपालिका का प्रमुक तो राष्टपती होगे legislature जो है legislature में वहाँ पर जो है वहाँ पर उसको अपन कहते है congress यहां पर जैसे बारत के अंदर जो अपना विधाई का उसको हम कहते हैं संसद और USA का जो legislative विधाई का है उसको कहते हैं Congress जहां पर कानून बनते हैं और Judiciary के अंदर से भारत के अंदर सब्सक्राइब रहे सा कुर्ण है नहीं के तो इस प्रकार से यह वो Head of the Government भी है और Head of the State भी है भारत के अंदर जैसे हम देखते हैं कि राष्ट्रपती जो होता है वो एक नाममातर शक्ती है यानि वो Head of the State तो है राष्ट्रपती जो है वो भारत के अंदर है वो राष्ट्रपती के पास नहीं होती है वूर आवास्तियु शक्तियें किसे फास, प्रिधान मंत्री के पास, भारत के अंदर तो head of the government कॉल है? प्रिधान मंत्री है, और head of the state कॉल है, तो वो President है, अदर to USA के अंदर head of the state or head of the government, जो government का प्रमुखह यह दोनों की दोनों कॉल है? यह प्रेजिडेंट है प्रेजडेंट अगर पर यह दोनों चीज़े एक जाना पर गange है जो राष्ट्थ मछ प्रणाली इसका निताइः का एलेक्शन के लिए कौन मेती जो कौछ सकता है तो एलेक्शन के लिए जो राष्वति cannon उसकी जो एज पेंतीच साल से ज्यादा होनी चीडिए अधैस साल 25 से ज्यादा हो वह बारत इसा पर चापर ग्रीन कार्ड लिया उसके बाद में उसको सब्सक्राइब उसको सब्सक्राइब सब्सक्राइब है वह राश्मति शेयर कि डर्स्द तो राश्मति के चुल नहीं लड़्शक्ता तो इसके अलाव़ मिख्ति जए वह वय्युषा का डिजिडेंड एतध में रहता भी हो ऐसा नहीं है एक रह थो रह युषा पर उसके बाद में किसी दूसरी देश के इंदर जाकर कोई काम करने लग गया और युएसे में विक्ति रहता नहीं है तो ऐसा विक्ति जो है वो युएसे का चुनाव नहीं लड़ सकता है राश्पति का चुनाव भी विक्ति लड़ सकता है जो की 14 साल से वहाँ पर जैसे पन देखते हैं जो गवर्मेंट का करेकाल है वो पांच वर्ष का है परन्तु युएसे के अंदर ये चार वर्ष का है और कोई भी विक्ति जो राश्पति बना हुआ है वो maximum कि दो थो दो यहां वो मसार वारत है जादा उससे वक्ति नेर नहीं सथे बbyल्ड जो आप से नईन्टर नाश्पति बने और नाश्पति से बार्ग मई राश्पति जुए है वह दो चली है wash तो इस प्रकार से दो टर्म आप पुरा कर सकते हैं। नहीं हो और यह जो शर्त है यह शर्थ आई है न के बारसे संसल्सेटिव यह दो टर्म से ज्याना भी आप सकते थो इस प्रकार से राश्ष्पती का कारोकार 507 परकाय drain के 12 आज हम जिस प्रॉसेस के बारें चर्चा करेंगे वो इसी राश्मृति का एलेक्षिन कैसे होता है उसी प्रॉसेस पर देखेंगे दूसरा जो ब्रांच ऑफ गवर्मेंट है वो है इसका जो राजवरस्ता का जो दूसरा पार्ट है वो है लेजिसलेचर वहां की विधाईका विधाईका को कहा जाता है कॉंग्रेस वहां की कॉंग्रेस के अंदर भी दो हाउस है एक तो है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव और एक है सिनेट जैसे भारत के अंदर हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिटिव यहां का लोग सभा जैसे हमारे लोग सभा है लोवर हाउस है वैसे वहां का जो lower house है उस lower house को अगाज़ाता है house of representative और जैसे हमारे यहां प्रसंसद में एक upper house है राज्यसभा वैसे वहां पर जो upper house है उसको कहते है सिनेट यह जो house of representative है इसके अंदर कुल 435 सदस्यों जो house of referendum उसमें जो आपके MPs हैं वो कितने है 435 435 होता है और इनका जो कारेकाल होता है वो दो वर्ष का होता है यहार दो वर्ष के बाद में इनका election जो है वो वापस होगा सिनेट जो है वहां का अपराउंस है और इसकी जो member है वो है total 100 100 member क्यों है क्योंकि USA के अंदर जो total number of states है वो है 50 50 states है और 50 states है तो उनका दुगना हर स्टेट से दो जो सिनेट के मेंबर है वो चुनी जाते है और दो सिनेट के मेंबर चुनी जाते है तो total वहां पर मेंबर हो गए 100 यह एक तरीके से जैसे हमारे यहां परमानेंट आउस होता है राज्य सभा वैसे यहां पर जो सिनेटर व परमानेंट दौस है इसके वन थर्ड मेंबर जो है वह हर दो वर्ष के बाद में रेटायर होते जाते है ठीक है और एक कोई सिनेटर है अगर वहां पर तो उसका जो कारेकाल होता है वो 6 वर्ष का जो सिनेटर होंगे वह हर दोवर् START में जो चेंज होते जम इस परकार सबस्दारीय और जो चीह हैं वह तीन परकारता जो पिलर्सै वह बने वह तो अब अगर हम देखें कि ओसे इसकंद और प्etry तो USA में दो मुख्य political parties है दो मुख्य होने का मतलब यह नहीं कि दो ही है दो से ज़्यादा भी हो सकती है political parties तो पर अंतों जो major political parties है वो वहाँ बर दो है एक तो major political party में एक तो आती है आपका Republican party और दूसरे है Democrats एक तो Republican और दूसरे Democrats तो इन्वे क्या differences आप Republican और देमोक्राट के अंदर ideology का ideology में यह जो लोग है Republicans जो है वो थोड़ी conservative है और यह जो Democrats है उनके ideology थोड़ी liberal यह थोड़ी liberal ideology है थोड़ी उदारवादी विचारदारा के अंदर मतलब यह दूसरे देशों से आने वाले लोग वेलकम करेंगे और climate change जो और ऐसी जित्ती भी बाते होगी इन सब चीजों के उपर बाते हैं के अत्म मतलब जो है वो liberal views होंगे इनकी जो views होंगे इन सभी चीजों के अंदर थोड़े conservative होंगे इसके अलावाद जो है इनका जो सिंबल है अगर हम सिंबल देखे तो इनका सिंबल है इनका जो सिंबल है और इनको ब्लू कलर से रिप्रेजेंट किया जाता है तो यह दो मेजर पॉलिटिकल पार्टि जो है वहाँ पर अब हमने यहां साफ है अब हमने यहां पर पड़ लिए उसके जो पर शोटी शोटी पार्टियां और और उनका रोल ज्यों इतना ज्यादा यूस्के पालिक्स में इतना इंपॉर्टन्रों तो प्ले नहीं करते हैं इसलिए उनको जदा जो है उसको उसको परम ध्यान नहीं देंगी अब बात करते हैं यूएस के प्रेजिदेंशल एलेक्शन की अभी हमने देख लेक्शन हर चार वर्ष के अंदर होते हैं indirect election में कि सीधे लोग जो राश्टपदि को वोट नहीं करते हैं और बात को जो दूसरे लोगोग है उनको पतने ंदर शरू हो ग governo और उसके बाद में ओर उसके वर्षबर जलता रहेगा और यूएस प्रेजडेंट जो डेमोफ है उसे काम करना उरुकण वहां पर बहुत सारी चीजों के बारे में डिसकेशन या लोगों का आगा होता है और जाथ होता है Chris इस वज़े से इसमें बड़ा टाइम जो है वो लगता है अब अगर हम देखें इसको टाइम लगतो रहा है तो क्या प्रॉसस होती है तो देखो इसको समझने के लिए हम USA की पूरा प्रेजिंचिल लेक्शन है उसको दो भाग में बांट सकते हैं पहला जो पार्ट होता है उस पार्ट के अंदर तो सेलट करते हैं केंडिड़ेति सबसें पहले तो आप यह सलिक्ट करोगे को है कौन केंडिड़ेट होगा प्रेजिंशन प्रेजिंट है उसका नौमिनि कौन होगा है यानि दोनों पॉलिटिकल पार्टेश Milipκ वहों humour ब् और दूसरा जो फेस है उस दूसरे फेस के अंदर आभ वास्तिक्ता में जो प्रेजिटिट्ट कर लिया जायगा तो इस परकार से दो ओए जो फेज़े को हम सबसे पहले देखते हैं वह एक एक इसका सेलेक्शन कैसे होता है अब candidate का selection कौन करेगा तो सब पॉलिटिकल जो पार्टी है उसका candidate होगा तो पॉलिटिकल पार्टी जो है वो इसको select करें है पाटिकल पाटी जो है उनकी पॉल्ट यूनिट होती है इसको कौन नॉमिनी होगा उसके लिए कुछ tires प्रकार की चुनावाता है। इनको कहते हैं कि, primary या फिर पॉकस दो प्रकार की चीज़ी होती है एक तो द llevॉसरा उरक और दूसरा आधि Curiosity और पॉकस तो सबसे पहुंहें हैं नोज़ा और प्राइमरी क्या है एक雀नाव की विवस्ता इंदर एलेक्शन के वस्ता होते हैं तो उस पार्टी के अंदर जो भी रजिस्टर्ड जो लोग है पार्टी के वो क्या करेंगे वो एक जगह जाएंगे एक पर इसके लिए वोट करेंगे अब और खॉक्स में क्या होता है तो कॉक्स एक परकार का informal meeting होती है आरो प्चारी ग्रूब से किसी एक जगह पर जो पार्टी के लोग होते हैं या फिर जो बाकिये वह वहाएं थे वो सब एक जगह गैदर हो जाते हैं एक जगह आजाएंगे और एक जगह आकर फिर उन में से पूछ लिया जाता है कि आप कौन किस को जो है वो सपोर्ट करता है अब देखो यहां पर ध्यान रखते ही बात है यहां पर प्राइमरी और कॉकस जो है इसके अंदर डैरेक्टली क का इलेक्शन नहीं हो रहा है यह जो लोग होते हैं यह कुछ दूसरे लोगों को डिसाइड करते हैं जिनने कहते हैं डैलीगेट्स यह कौन है सब डैलीगेट्स तो लोकल लेवल के ऊपर जो भी पार्टी का कोई वी इटी मेंबर है जैसे मालों कोई मेर है या वहां पर पा पार्टी के मेंबर को बता के रखता है कि मैं किस कैंडडीट को सपोर्ट करूंगा तो डैलीगेट्स पहले लोग वोट किसको देंगे डैलीगेट्स और यह delegate पहले से क्या बता चुका है कि मैं किसको support करता हूँ दूसरा caucus, caucuses में क्या होगा तो caucus के अंदर साब वो किसी एक जिगह पर खटा हो जाएंगे जैसे मानलों किसी park में खटा हो गए यह किसी school में खटा हो गए किसी sports club भी खटा हो गए वहाँ पर यह लोग क्या decide कि delegate मानलों को को एक delegate है जो कि Pacific को support करता हूँ यह किसी वैक्ति को support करता है अब इन से जो वो पूछा जाएगा क्वह आपकेस को support करने हो जो लो किर C वाले एक तरफ आपकर आपकड़ा गरेंगे तो उनको count कर ले याझाए अच्छा इत रिपने लोग जूँया है उनके साथ उसके बार में उनको यह कह दिया जाता है कि आप जो एक तरफ किड़े उजा हूँ A के support वाल एक तरफ खड़े हो जो, B के support वाल एक तरफ खड़े हो जो, C के support वाल एक तरफ खड़े हो इसके बाद में यह जो लोग है, यह जो अलग-लग जगह पर खड़े हुए यह आपस में एक दूसरे को convince करने की कोशिशे भी करते है तो में हमारा candidate जो है उसको तुम ज़्यादा support करो तुम्हारे candidate की जीतने की जैसे मानलों हो सकता है कि उसकी जो chances है वो कम हो या कि यह का जाए इसकी policies जो इतनी ज़्यादा strong नहीं है तो इसलिए वो आपस में एक दूसर से चर्चाएं करते हैं और चर्चा करके उन लोगों को को अपनी तरफ convince करने की कोशिश करते हैं और convince करने कोशिश के बाद में जो सबसे जाना वोट मिल गए तो एक्स जो आपका प्रेजिंट है उस प्रेजिंशल लॉमिनी को वो बिसाइड कर रहा है तो इस तरीके से primary और caucus जो है वो organize किये जाते हैं हर स्टेट के अंदर अलग होते हैं किस चेट के अंदर primary होती है और सबसे पहला होता है और उसके प्राइमरी तो primary सबसे पहला होता है नियुहम शायर गिंदर, वैसे तुछटा सा से य०ुह हो best Act donc यह वे सबसे फेले प्राइमरी उनमे कि स्छेइड पर हो गहार 안 I will उसके बाद एक और टारम पर आती है उसकोता है war सुपर। तूजडे यह क्या होता है उसको क्या आजाता है उसको कहते हैं इस प्रकार से यह प्राइमरी और कॉकस हुई अब आपको यहां पर क्या होता है इन फॉरमली तो पता लगा है कि और में विक्ति जो आया है वह जो है जॉइब बाइडन जो है वह पता लगे हैं इसाब जो है वह पता लगया है और डेमोक्राट्स का कंडिडेट होगा हाला कि अभी तक उसका कुछ फॉर्मल अनॉंसमेंट जो हुआ नहीं यह फॉर्मल अनॉंसमेंट कहां पर होगा तो इसके बाद भी होता है एक नैशनल कन्वेंशन दोनों पॉलिटिकल पार्टी जो हो अपनी नैशनल कर्वेंशन और मेंशन करते हैं नाशनल कर्वेंशन का मतला है एक बड़ी मीटिंग एक बड़ा कॉन्फरेंश जो है यह और जिसके अंदर पूरे जो देश है उस देश से सभी डेलिगेट्स उनको वहाँ पर बुलाया जाते हैं डेलिkęट्स को भी बुलाते हैं उनको भी बुलाते हैं सब लोग जो वह एक जगहें आ जा जाते हैं तो यहां पर National Convention के अंदर जो पार्टी के कंडिडेट्स जो लोग है वो सारे एक जगह आ गए सारे डेलिगेट्स और डेलिगेट्स आकर उन्होंने वोटिंग की और वोटिंग करने के बाद में डिसाइड हो गया है फॉर्मली को हमारी पार्टी का कौन केंडिडेट्स जैसे रिपब्लिकन का पार्टी का कंडिडेट्स तरुम्प जो है और डेमोकरेट का हॉंँ है तो वह है जो है यह जो आपकर इस तरीके से जो है वह यह डिसाइड होगे तो हाला कि अभी तक नेशल नेशनल अब यहां पंट नेशनल का रट्टी का केंडिडेट वह कौन होगा पैला प्राइमिन कुछ स्टेट्स होते हैं अनुनिक फॉर्मल इलेक्शिंस होते हैं इसके इंदर जाते हैं लोग वो डालते हैं मैं बैलेट पर से कौकस कौन है तो caucus के इंदर informal होता है अब इसमें participate कौन करता है तो अलग-अलग राज्यों के अलग-अलग rule है कुछ राज्यों होते हैं जिसमें पार्टी के registered लोग ही दा सकते हैं कुछ लोग हैं जिसके कुछ ऐसे भी होते हैं जिसमें उस state सब्सक्राइब और ये लोग वोट किसको दे रहे है सिधह प्रेज़ेंट को वोट नीदे प्रेजिशनल नॉमेनी को वोट नीदे रहे हैं यह किसको दे रहे है डेलीगेट को और यह जो डेलीगेट है फिर यह कहां पर जाएंगे नाशनल convention के अंदर अब पता लगए इसा प्रेशनचल नॉमिनी कौन होगे अब इलक्शन का kempen शुलूओने के बात मिए अलग लग जो वहाँ के जो राज्ये राज्यों के अंदर बिसेट करेंगे वहाँ पर रहलियां करेंगे वहाँ पर लोगों को अपना policies जो है वो बताएंगे और इसके अलावाद जो दोनों major political parties हैं उनकी कुछ televised जो debates हैं वो भी होती है television के उपर इनकी debates भी होती है दो या तीन debates जो है वो होती है जो कि पूरा देश जो है वो उसको सुनता है पूरा देश सुनता है तो उससे पता लगता है जो भी देखती है उसकी जो policies है वो policies कैसी है लोग उसकी policies को तरफ अट्रेक्ट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं तो इस तरीके से television debates जो है वो television debates भी होती है इसके बाद में अब आता है election का दिन कि election जो है वो conduct election कब conduct होता है तो यहां पर constitution के अंदर एक rule है कि election होगा November में तो November के अंदर भी तब होगा November के अंदर जो first Monday उसके बाद जो Tuesday आता है उसके अंदर उसको elections जो है Click जैसे इस बार election होगा क्ब तो 3rd November अब इलेक्शन वाले दिन भी कोई सीधे जो लोग है वो सीधे की सीधे जागी को प्रेजिंचल केंडिडेट को वोट करने वाले ऐसा नहीं वो अब किसको वोट करेंगे तो वोट करते हैं कि अथे और इसको अपर वह की सीधे अब वह पर जाएंगे तैसे लोग जोंगे वोटिंग करने के के वह को आइसे लोग जो की USA की टिजन है और 18 वर्स से जाना कि उनकी आई उए एसे लोग जो जो है वो जाएंगे बूत पर और बूत पर जाकर किसको वोट देंगे इलेक्टर जो है उसकी बैठ्टर को वोट देंगे और यह जो इलेक्टर होते हैं यहपे पहले से सब्सक्राइब तो इसके लावा जो छोटे स्टेट्स है उनकी अंदर जो आपका इलेक्टर्स की जो नंबर वो कम है कहीं पर तीन भी है कहीं पर दो भी है अब दो यहां पर फिर एक और वह बात दोती है कि एक और जो बात समझने की वह है कि स्विंग स्टेट क्या होगा है अब यूए से के अंदर के अलमोस्ट एक तो सब्सक्राइब और दूसरा कॉंसेप्ट है विनर टेक्स और यह क्या होता है विनर टेक्स और का मतलब होता है सबसे फ़हले विनर टेक्स और को समझे लें हर एक स्टेट के अंदर वोटिंग होई होने के बाद में क्या है पालोग स्वावन इन्साइट है और इस में टोटल नंबर आप Teen हो पिर वापस डैमोक्र legitim फ्र वापस डैमॉक्रीट सचार एक हुए रिपΡवमिकन इन इन हैं यहां पर चैनल डैमोक्रаксим grants दिẦर को गाए और 6 हो गई यह, परन्तु अब होगा क्या, होगा यह कि यह सारे के सारे 10 के 10 जो है, वो सारे के सारे किसको बिल जाएंगे, वो डेमोक्रेट को बिल जाएंगे, क्यों क्यों कि ज्यादा किसके है, डेमोक्रेट को, विनर टेक ओल, कि जो भी विनर होगा, वो सारे के सारे जो है वो ले जाएगा दैम्होर्ट का मतलब जिसे जॉइब आइडन अभी जुए बॉक्षत तो ऐसे एलेक्टर को किस को कि不能 करते थे जॉइब जॉइब यह एंदि तो इस साथ यह तो स्टेटिक है कि कुछ राज्य है वो तो Republican की तरफ ही जाएंगे, कुछ राज्य है वो Democrats की तरफ ही जाएंगे, जैसे California है वो अधिक तरफ ही जाता है, टेकसेस है तो वो अधिक तर जो है वो Republicans की तरफ ही जाता है, पर तो कुछ स्टेट ऐसे होते हैं, जिनका कुछ पता नहीं है कि किस तरफ जाएं कि यहां पर voting pattern क्या ऐसा ही रहेगा या तो यह change भी हो सकता है तो जहां पर change हो सकता है voting pattern जैसे पिछले election में उन्हें और वेट दिया होगा किस बार जो है वो state किसी और को vote कर रहा है ऐसे जो state होता है उन state को कहता है swing state यह swing करते रहते हैं अभी Republicans के तरफ तो स्विंग करने वाले जो स्टेट होते हैं वह स्विंग स्टेट और यह काफी crucial होते हैं क्योंकि जो तो presidential nominee होगा वह पहले अपने वाले जो उसके हो गया था वह हमारी तरफ आजे तो स्विंग स्टेट को अपने तरफ करने की कोशिश से जो है वह की जाती है तो इस तरीके से स्विंग स्टेट और यह winner take all के concept जो काम करते हैं और जो तीन नवंबर होगा उस दिन यह election जो हो हो जाएंगे फिर यह लोग क्या करेंगे यह जो एक्टर साब की एक हुए अब यह लूग फिर वोट करेंगे कि इसको उस प्रेजजटेंशल 9 लिग फिर यह जो लोग होंगे अब यहां पर फॉर्मली मतलब आपको इनफॉर्मली तो पता लग गया सबसे ज्यादा जो इसका रिजल्ट आएगा उसी दिन पहले तो पता लग जाएगा पर अभी तक वह फॉर्मली प्रेजिडेंट जो है वह गोशित नहीं हुए यह इलेक्टर दिसंबर के अंदर जाकर फिर यह एलेक्टर्स वापस वोटिंग करते हैं अब यह वोटिंग करेंगे यह वोटिंग या तो जो जिन इलेक्टर्स ने इसको वोटिंग के अंदर करेंगे अब जो यह प्रेजिंशल नॉमिनिय उसको वोटिंग के अंदर उसको simple majority जो है वो चाहिए हो तोटल जो इलेक्टर्स होते हैं ये इलेक्टर्स की जो टोटल नंबर है वो है 538 538 ये 538 ऐसे बनता है कि हाउस ओफ रिप्रेजेंटेटिव का अपने देखा कि नंबर है 435 ठीक है सिनेटी के अंदर नंबर है 100 ठीक है तो 535 और उसके बाद वाशिंटन डी-सी है तो ये टोटल जो इलेक्टर हो जाते हैं वो किते हैं 538 अब इन 538 में से जिसको majority मिलेगी जिसको majority मिलेगी जिसके पास में 270 वोट आगे इलेक्टर्स के 270 इलेक्टर्स जो है जिसके पास में है वो विक्ति जो है वो USA का राश्रुकती बन जाए अब अगर यहां पर तो अगर वोटिंग हुई है और आपको 270 मिलेगे तो वाइट ठीक होगी अगर नहीं मिली तो अगर किसी को भी अगर किसी को भी मेजुर्टे नहीं मिल रही है तो फिर यह मामला जाएगा कहां पर हाउस और अगर इस तरीके से यह जो प्रेजेशल एक्शन है उसका का मोई यह वोटिंग में कर दिसंबर में अब यह नवंबर के अंदर तो इसको कितने वोट मिले यह होता है जनवरी में जो जीतेगा उस जीतने वाले को 20 जनवरी को 20 जनवरी 2021 को वो विक्ति क्या बन जाएगा वो USA के राष्टमती के रूपे शपत ले लेगा और इस दिन को का जाता है इनाउगरेशन दे तो और यह मतलब 20 जनवरी फिक्स है कि अगर नया राष्टमती बनेगा तो कब बनेगा तो 20 जनवरी जो उसी को बनेगा तो इस तरीके से जो यूएस के प्रेजिदेंचल जो इलेक्शन है उसकी प्रॉसस जो इस तरीके से कारे करती है तो अब तक यह इसके वोट पढ़ेगी इलेक्टर युट्स के वोट पढ़ेगे अब कौन है इसके जीतने के चांस है और क्या है तो अपन ने दिखा है इसे दो प्रकार की पालिटिकल पार्टी ने माँपर एक तो डइमोक्रेट से हैं और दूसरे रिपब्लिकन से हैं कि डैमोक्रेट की कि तरफ से कौन है जोए बाइडन और रिपब्लिकंस की तरफ से हैं डॉनल्ड ट्रॉम अब किसके चांसे वह हैं तो वैसे तो क्या होता यूएस के इंदर अगर कोई भी प्रेजिडेंट जो है वह सेकंड टार्म के लिए अगर जा रहा है वापस दूसरे टार्म के लिए परन्तु अभी यहां पर क्या थोड़ी सी जो पिक्चर पिक्चर के अंदर थोड़ा सा चेंजिस आएं कि जॉए बाइडन जो है वह पहले कोई इतने को स्ट्रॉंग केंडिडेट थे नहीं और यह एकदम से जो है वह उभर कर आए पहले जो स्ट्रॉंग केंडिडेट की था उनका नाम था बर्मी सेंडर्स बर्मी सेंडर्स जो है वो शुरुआत के में अच्छा परफॉर्म कर रहे थे पर उसके बाद में जो नमबर ऑफ डेलिगेट्स उनको मिलने चाहिए थे वैसे उनको नहीं मिले और उन्होंने भी कुछ दिन पहले अपना यह जो प्रेज अब और जो चुनाव के लिए लटकशित है उसको अपनाने के ज़्यदा हो मागत है के सामने एक और बड़ी चुनौती जो है वो आगई कि भी कोरोना वाइरस जैसे कोरोना वाइरस का यह जो पेंड़मिक था यह आया तो उसको उसको वर्स अफेक्टेड अगर कोई कंट्री है तो वो यूएसे है बिसब से ज्यादा नंबर आप डेट्स जो है वो यूएसे के और यह इनके लिए पॉजिटिव परन तो जॉए बात तो यह विक्ति जो है इसकी बहुत जाना हो चुकी इनकी एज जो है वो 77 साल और इनको क्या है थोड़ा समझने में और बूलने की विबारी हो चुकी है कि यह फैक्स जो है वो बूल जाते हैं बोलते बोलते जो इनकी कोगनिटिव एबिलिटीज है उसके उपर कई लोग प्रशन उठा रहे तो इस वज़े से यह एक समझा इनके साथ है फिर इनके उपर जो है जो है जो चार्ज़े वह भी लगे वे और वह भी इनकी इमिज जो इमिज को थोड़ा दुमिल करता है इसके बाद में इनके बेटे हैं और उनके ऊपर कई सारे जो है वह बहुत बड़ा एरिया है जिसको आपको कवर करना है वहां पॉलिटिकल रैलीज करने यह सब करने तो उसके लिए फंड बहुत बड़ी वातरा में अभी इनके पास वे फंड्स की बहुत कम नहीं है फिर क्योंकि कोरोना वाइरस के कारण लॉक्डाउन वगरा होगा चल रहा था तो इसलिए यह देखा गया कि डिजिटल स्ट् लिए इनको देखने को मिल रही तो इसतारीक़् से Sé Kath stress感िने को समझ्ण है गुद्धी डांस ट्रॉप्स का फरने करने वॉद्णीकषार में रह जी जीतने की छांसेज है उस पे बहाँ पर एक question mark जो है वो बन जाता है परन्तु इस coronavirus के pandemic के बाद भी इनकी जो approval rating है उसके दर बहुत ज़्यादा कोई कमी नहीं आई है 49% पहले approval rating थी वो कम होकर 43% होई है यानि बहुत ज़्यादा जितना unpopular होजाना चाहिए था यह जितना सोच रहे थे उतना unpopular यह नहीं है तो इस तरीके के जो जो बात हैं वो इसके अलाब आप coronavirus के pandemic के कारण एक और वहां पर मांग उठाई जा रही है कि mail के थुरू जो आपक वोनीची वोटिंग अंदर एक तो था मैं फिसिकल वांपर प्रेजंस हो और फिसिकल प्रेजंस होके और फिर आप वोटिंग जबकि Democrats जो ही है डिमांड कर रहे हैं पिसिकल प्रेजंस जो होना पॉसिबल नहीं है तो ऐसा करो कि वोटिंग जो है उसको mail से करवाले परत तो वोटर टर्न आउट जो हो क्या हो सकता है काम हो सकता है कि एक और आशंग ये बीजटाई जा इलेक्शन को थोड़ा डिले कर दिया लिए इसको डिले करने के लिए U.S. Congress के कानून के आउशकता होगी तो वो कानून पार्ट होगा तभी एक्षन डिले होगा जिसकी possibility जो है वो आशंगा जिताई जारी पर इसकी possibility काफी कम है तो इस तरीके से चुनाव के इंदर इनके जो किसके chances कितने हैं यह हमको देखने को मिल रह हैं वो कोई इतना बहुत ज़्यादा changes नहीं लाने वाले हैं डॉनल्ल ट्रम जो है वो हमने चार साल के अंदर उनको देखा है भारत के प्रति उनकी जो policies है वो positive है almost ठीक है उतना ज़्यादा कोई जो negative policies जो है उन्होंने नहीं अपने है आलांकि protectionist policies हैं बाकि पर बारंतु दूसरे देशनों प्रति जितनी है उत्रा भारत के प्रति उनका negative attitude नहीं और वो चाहते हैं कि Indian community वहां रहने वाले जो इंडियन community है वो Democrats के बजाए अब Republicans को जो है वोट करें तो इस वज़े से ये इंडिया की प्रति positive है ही ठीक है और आप है रिसेंटली नमस्ते कराप इन नकारत में गुरुख अपनाने वाले ऐसा नहीं तो जोई वाइडन जो भी इतना कोई खतरना अगया भारत के प्रति को negative विक्ति हो ऐसा नहीं है पर क्योंकि इनकी cognitive abilities का अगर यह से problem है तो वो जरूर हो सकता है कि थोड़ी negative हो जाए डॉनल ट्रॉम के साथ में जो positive बात है कि पॉलिटिकली incorrect है कि अगर बहुत सारे लोग डॉनल ट्रॉम को पसंद नहीं करते तो उसका एक मुख्य कारणी है कि यह विक्ति जो पॉलिटिकली incorrect है इसके दिमाग में जो आता है वो यह बोल देता है और सुबह शाम ट्विटर की उपर ट्विट जो करता है जो बन वह जोए बाइडन के सामने यह एक चैलेंज जो है वो हमको देखने को यह और चैनल जो हो मिलते हैं तो खैर कौन जीतेगा कौन नहीं जीतेगा यह तो वहां का जो तीन नमबर का जो वोट होगा उसी दिन पता लगेगा पर तो उससे पहले जब भी जो निउस है उसको हम समझ और सकें कि यह क्या चल आ रहा है और जो होने वाला है तो इसके लिए कि लेक्शर जो काफी इंपॉर्टेंट और तो अगर हम देखते हैं कि क्या प्वेस्टिन जिसके आ सकते हैं तो UPSC के अंदर जो है वह तो सेलिबस के अंदर ही लिखावा है कि यह इसको दूसरे दिश पहले से question आ चुका है, interview के अंदर बहुत सारे, UPSC के interview के अंदर बहुत सारे लोग हैं, जिन से US elections जो हैं, उनके question पुछे जा चुके हैं, तो interview perspective से भी, mains के perspective से भी, और syllabus के point of view से भी, ये जो election process है, ये काफे important बन जाती है, तो आशागरता हूँ कि ये जो है, वो आपको सब्स झाल, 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